गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हम बंगाल के गवर्नर जनरल पढ़ रहे थे और उस क्रम में हमने बंगाल के शुरुआत के जो चार गवर्नर जनरल थे वो हमने पढ़ लिए थे, जो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर को बंगाल गवर्नर जनरल बना दिया गया, बना दिया गया था। लास्ट जो गवर्नर जनरल हमने पढ़ा था वेलेजली, जो कि भारत में सहायक संधियों को बड़े स्तर पर लागू करता है। अब हम पढ़ते हैं कॉर्नवॉलिस। इससे पहले भी कॉर्नवॉलिस एक बार गवर्नर जनरल बन चुका था, 1805 में इसकी पुनः नियुक्ति की गई। तो ये याद रखने योग्य तथ्य है कि एकमात्र गवर्नर जनरल जिसकी दो बार नियुक्ति हुई थी वह था कॉर्नवॉलिस। और इसी प्रकार आप एक पहले की पहला पहले का तथ्य भी याद रखिएगा कि वह एकमात्र गवर्नर जिसकी भारत में दो बार नियुक्ति हुई वह था रॉबर्ट क्लाइव। एकमात्र गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव और एकमात्र गवर्नर जनरल कॉर्नवॉलिस। 1805 ईस्वी में गाजीपुर में कॉर्नवॉलिस की मृत्यु हो जाती है। यह भी एक तथ्य है कि वह गवर्नर जनरल जिसकी भारत में मृत्यु हुई वह था कॉर्नवॉलिस। इसके बाद अगला गवर्नर जनरल बनता है जॉर्ज बार्लो, 1805 से 1807। इसके समय में मद्रास में वेलोर विद्रोह होता है 1806 ईस्वी में। वेलोर विद्रोह का कारण ये था कि अंग्रेजों द्वारा धार्मिक प्रतीकों का प्रयोग बंद कर दिया गया था। इस समय मद्रास का जो गवर्नर था वो था विलियम बेंटिंक, और इसने इस विद्रोह का कारण प्रेस पर प्रतिबंध को बताया था। ये बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है कि मद्रास के गवर्नर विलियम बेंटिंक ने विद्रोह का कारण प्रेस पर प्रतिबंध को बताया। अगला गवर्नर जनरल बनता है लॉर्ड मिंटो, 1807 से 1813। इसके शासनकाल में महत्वपूर्ण घटना 1809 ईस्वी में अमृतसर की संधि, महाराजा रणजीत सिंह और अंग्रेजों के मध्य, जिसके द्वारा उन्होंने नेपोलियन का खतरा टाल दिया था। लॉर्ड हेस्टिंग्स 1813 से 1823, इस गवर्नर जनरल ने बिना बराबरी के स्तर पर मुगल बादशाह से मिलने से मना कर दिया था। इसके शासनकाल में प्रथम आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ 1814 से 1816 ईस्वी, जो कि संगोला की संधि के द्वारा समाप्त हुआ। संगोला की संधि की शर्तें, पहली ये कि शिमला, नैनीताल, रानीखेत और कुमाऊं आदि पर अंग्रेजों का अधिकार रहेगा। नेपाल का सिक्किम से अधिकार समाप्त कर दिया गया और काठमांडू में अंग्रेजी सेना तैनात कर दी गई।
इस युद्ध के बाद ही गोरखे अंग्रेजी सेना में शामिल होने लगे थे और अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी उसमें गोरखे अंग्रेजों के वफादार थे। एक प्रमुख तथ्य ये कि लॉर्ड हेस्टिंग्स वो गवर्नर जनरल था जिसने पिंडारियों का उन्मूलन किया था। पिंडारी, जिन्हें कि मराठों के शिकारी कुत्ते कहा जाता था। तो जब ये पिंडारियों का उन्मूलन करता है तो ये उत्तरी सेना का नेतृत्व स्वयं करता है और दक्षिणी सेना का नेतृत्व टॉमस हिस्लोप को सौंपता है। तो ये याद रखने योग्य महत्वपूर्ण तथ्य है कि उत्तरी सेना का नेतृत्व स्वयं हेस्टिंग्स करता है और दक्षिणी सेना का नेतृत्व टॉमस हिस्लोप को सौंपता है। कुछ पिंडारियों के प्रमुख नेता हैं, वो देख लेते हैं। चीतू, जिसे जंगल में चीता खा गया था, वासिल मोहब्बत, जिसने जेल में आत्महत्या कर ली थी, करीम खां, जिसे गोरखपुर की जागीर दी गई थी, और अमीर खां पिंडारी, जिसे टोंक की जागीर दी गई थी। अमीर खां पिंडारी एक फेमस नाम है, जिसे टोंक की जागीर दी गई थी। मेलकम ने पिंडारियों को मराठा शिकारियों के शिकारी कुत्ते कहा था। इसके समय में दक्षिण भारत में रैयतवाड़ी और उत्तर भारत में महालवाड़ी नामक भू राजस्व व्यवस्था शुरू की गई। अब हम देखते हैं रैयतवाड़ी व्यवस्था, भू राजस्व की रैयतवाड़ी व्यवस्था। रैयत रैयत का अर्थ होता है किसान, अर्थात इसमें किसान को भूमि का मालिक बनाया गया। सत्रह सौ बानवे ईस्वी में कैप्टन रीड ने बारह महल से इस व्यवस्था की शुरुआत की थी और कालांतर में मद्रास में मुनरो और बॉम्बे में एल्फिंस्टन ने इसे बड़े तौर पर लागू किया था। इसमें किसान को भूमि का मालिक माना गया। यह व्यवस्था भारत के इक्यावन परसेंट क्षेत्र पर लागू होती थी। अब रैयतवाड़ी व्यवस्था को लागू करने के क्या कारण थे? पहला ये कि दक्षिण भारत में जमींदारी वर्ग का अभाव था। कंपनी ने माना कि किसानों को भूमि का मालिक बनाने से वे भूमि में सुधार करेंगे। किसानों को भूमि का मालिक बनाने से वे अंग्रेजों के समर्थक हो जाएंगे और अंग्रेजों को अपने प्रशासनिक सुधार लागू करने में आसानी होगी। चौथा, स्थायी बंदोबस्त की जो प्रणाली थी उसमें बहुत सारी कमियां थी, जैसे कि कंपनी भू राजस्व नहीं बढ़ा सकती थी, जमींदारों ने भूमि सुधारने के प्रयास नहीं किए थे और इसमें एक अनुपस्थित मध्यस्थों की एक श्रृंखला बन गई थी। आगे हम देखते हैं रैयतवाड़ी व्यवस्था के लाभ। प्रारंभ में किसानों ने बंजर भूमि को सुधारने के प्रयास किए। अंग्रेजों को अपने प्रशासनिक सुधारों को लागू करने में आसानी रही। भारत में भूमि वितरण का आदर्श स्थापित हुआ।
अब देखते हैं रैयतवाड़ी व्यवस्था की हानियाँ। इसमें भू राजस्व अधिक था, कंपनी समय समय पर भू राजस्व बढ़ा दिया करती थी, इसलिए किसानों का शोषण हुआ। अंग्रेज नकदी में भू राजस्व लेते थे, इसलिए किसान साहूकारों के कर्ज जाल में फंस गए थे। और राजस्व वसूली के लिए कंपनी को अधिक कर्मचारियों की आवश्यकता थी, अतः इस विभाग में दूसरे विभागों से कर्मचारी लाए गए। तो इस प्रकार जो दूसरे विभाग थे वहाँ पर प्रशासनिक कार्य में कमी आई, अव्यवस्था फैली। कंपनी के जो प्रशासनिक अधिकारी थे अब वो जमींदारों के रूप में आ गए थे। प्राचीन भारतीय भूमि व्यवस्था अब टूट गई थी और अब भूमि और किसान दोनों चलायमान हो गए थे। इस व्यवस्था के अंतर्गत वसूली में कठोरता बरती जाती थी और भू राजस्व जमा न कराने पर किसान को भूमि से बेदखल कर दिया जाता था। कंपनी ने कृषि में कोई नई तकनीक लाने का प्रयास नहीं किया था, उसका ध्यान केवल भू राजस्व के संग्रहण पर रहता था। अंतिम, कंपनी दक्षिण भारत की परिस्थितियों से परिचित नहीं थी, इसलिए अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग भू राजस्व कर लिया जाता था। अब दूसरी व्यवस्था महालवाड़ी व्यवस्था। एक व्यवस्था हम देख चुके हैं रैयतवाड़ी व्यवस्था, जो कि दक्षिण भारत में थी। अब हम देखेंगे महालवाड़ी व्यवस्था जो कि उत्तर भारत में थी। महाल का अर्थ होता है गांव या गांव का समूह। तो यह व्यवस्था 1822 ईस्वी में होल्ट मैकेंजी द्वारा शुरू की गई थी और इसे जो बड़े तौर पर लागू करता है वो था मार्टिन बर्ड। तो इस प्रकार मार्टिन बर्ड को उत्तर भारत में भूमि सुधारों का जनक कहा जाता है। उत्तर पश्चिम प्रांत में महालवाड़ी व्यवस्था को जेम्स थॉम्सन ने लागू किया था और ये ब्रिटिश भारत के 30% क्षेत्र पर लागू होती थी। रैयतवाड़ी इक्यावन परसेंट क्षेत्र पर दक्षिण भारत में और ये 30% क्षेत्र पर उत्तर भारत में। यह पंजाब संयुक्त प्रांत और उत्तर पश्चिम प्रांत में लागू की गई थी। इस व्यवस्था के अंतर्गत पूरे गांव का भू राजस्व एक साथ निश्चित कर दिया जाता था और यहाँ पर ग्राम सभा को भूमि का मालिक बनाया जाता था। प्रारंभ में भू राजस्व 80% रखा गया, लेकिन बाद में विलियम बेंटिंक ने इसे घटाकर छियासठ छियासठ परसेंट कर दिया था और कालांतर में डलहौजी ने सहारनपुर नियम के अनुसार इसे 50% कर दिया था। अब हम देखते हैं महालवाड़ी व्यवस्था की कमियां। इस व्यवस्था के अंतर्गत भू राजस्व अधिक था, इसलिए किसानों का शोषण होता था। भूमि पर ग्राम सभा का अधिकार था, परंतु जो बड़े किसान थे वो इसमें जमींदारों की भूमिका में आ गए थे और वो लोग छोटे किसानों की भूमि हड़प लिया करते थे। कई किसान भू राजस्व देने से मना कर देते कर देते थे। इसका प्रभाव अन्य किसानों पर पड़ता था और इससे गांव की सामाजिक व्यवस्था में एक बिखराव की स्थिति उत्पन्न हो गई थी, सामाजिक व्यवस्था टूट रही थी।
अब अगला गवर्नर जनरल आता है जॉन एडम्स 1823 में। जॉन एडम्स ने प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया था। इसने राजा राम मोहन राय के अखबार मिरातुल को बंद कर दिया था। अब हम देखते हैं अंतिम गवर्नर जनरल बंगाल का लॉर्ड एमहर्स्ट, जो कि 1823 से 1828 तक रहा। तो लॉर्ड एमहर्स्ट पहला गवर्नर जनरल था जो मुगल बादशाह से बराबरी के स्तर पर मिलता है। लॉर्ड एमहर्स्ट के काल में ही प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध हुए 1824 से 1826। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध का समापन यानदबू की संधि के द्वारा हुआ। इस युद्ध का क्या कारण था कि इस युद्ध के समय बैरकपुर छावनी के जो 47 नेटिव इन्फेंट्री बटालियन थी उसके सैनिकों ने विद्रोह कर दिया था, क्योंकि वह समुद्री यात्रा नहीं करना चाहते थे। समुद्री यात्रा क्यों नहीं करना चाहते थे? क्योंकि भारत में एक कलिवज्य नियम लागू होता था जिसके अंतर्गत समुद्री यात्रा को प्रतिबंधित माना जाता था या दूसरे देश में जाना प्रतिबंधित माना जाता था। तो इस नियम के तहत वो जाना नहीं चाहते थे और इसलिए उन्होंने विद्रोह कर दिया। तो इस प्रकार हमने बंगाल के सभी गवर्नर जनरल पढ़ लिए हैं। इसके आगे हम पढ़ेंगे भारत के गवर्नर जनरल। Thank you.